हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं इंग्लिश रीडर कक्षा 7 का लेसन नंबर 1, चैप्टर नंबर 1, पार्ट का नाम है The Rainbow. इस पूरे लेसन को कंप्लीट करेंगे, देखेंगे और इसके Question answer को भी समझेंगे, कंप्लीट, अ, जो है चैप्टर अपन समझेंगे। आइए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि इसकी पी डी एफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ें और आप इसकी पी डी एफ वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कहा गया है पहले चैप्टर में The Rainbow. Rainbow आप जानते हैं, Rainbow का मतलब होता है क्या? इंद्रधनुष, ठीक है, इंद्रधनुष जो बरसात के सीजन में आप देखते होंगे, 7 कलर्स होते हैं इंद्रधनुष में। तो चलिए हम इसकी एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं और इसके Question answer को भी समझते जाएँगे। सबसे पहले क्या दिया गया है Question answer में, पहला कहा गया है you have read the poem, find out which lines and with similar sound. मतलब आपको पोएम पढ़कर बताना है कि पोएम में कौन से ऐसे दो शब्द हैं, मतलब ऐसी कौन से वर्ड हैं जो साउंड उनका सेम है, ठीक है, लेकिन उनका अर्थ अलग-अलग है, उनका तुक है, जैसे तुकांत शब्द बोलते हैं जिनको, राइमिंग वर्ड जैसे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इधर आंसर दिया है आपको, तो आप ये दोनों लिख दें। आंसर है, एक तो है सीज और एक है दीज। दीज मतलब ए है ना, ए सब, और सीज मतलब समुद्र। नेक्स्ट प्लीज, ट्रीज और दीज, तो ये जो है आपके सेम शब्द हो जाएँगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, listen to the sentence given below carefully and then choose the word with rhyming and written them in table. कहा गया है कि नीचे लिखे वाक्यों को ध्यानपूर्वक सुनो और समान तुक ध्वनि वाले शब्दों में दी गई सारणी में लिखो, ठीक है। तो जैसा आप यहाँ देख सकते हैं इस सेंटेंस में, यहाँ पर जैसे हम पहला सेंटेंस पढ़ते हैं, लिखा है I like to bake a birthday cake. तो बेक और केक जो है एक राइमिंग वर्ड है जिसमें आपकी ध्वनि है एक जैसी निकल रही है। वन से king learn how to sing, king और सिंग इनको हम इस तरह से भरेंगे, जैसे हम चलते हैं इसकी, अ, सारणी पर, तो एक तो हो जाएगा बेक और केक, फिर हो जाएगा सिंग और किंग, तीसरा हो जाएगा कैट सेट मैट, फिर हो जाएगा बॉय और जॉय, फिर हैन पेन फ्रॉग लॉग। तो इस तरह से इनको आप कंप्लीट करें। अब चलते हैं Question answer पर। पहला क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया है, what do you think the poem is about. क्या आप समझते हैं पोएम किसके बारे में है? तो poem is about cloud, bridge and rainbow. किसके बारे में है? तो पोएम इज अबाउट Rainbow. तो Rainbow पे आपको टिक करना है, इसका आंसर है Rainbow. नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा question, where do boats and ship sail. तो नाव और जहाज कहाँ तैरते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, boat sail on river, ठीक है, बोट सेल ऑन रिवर, ठीक है, boat sail on river. Next है the rainbow make a bridge.
तो कहाँ बनाता है? Over, over train, from the earth to sky, over tall building. तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रॉम अर्थ टू स्काई, ठीक है, पृथ्वी से आकाश तक का ब्रिज जो है वो बनाता है। नेक्स्ट है द प्रीटिएस्ट ब्रिज इज, मतलब सबसे सुंदर पुल कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेड बाय रेनबो, जो रेनबो इंद्रधनुष के द्वारा बनाया गया वो सबसे सुंदर ब्रिज है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? द Rainbow इज, क्या है रेनबो? प्रीटीएस्ट यानी सबसे सुंदर, तो आंसर हो जाएगा option number C. Next question है pick odd word from circle, मतलब चार यहाँ पर वर्ड दिए गए हैं, उसमें से जो ऑड है उनको आपको सर्किल करना है। ऑड मतलब होता है डिफरेंट, अलग हो, जैसे रिवर पॉन्ड सी रोड। अब रिवर पॉन्ड और सी मतलब कि नदी, तालाब और समुद्र, ये है मेन वो प्राकृतिक है। रोड जो है इंसान के द्वारा बनाया जाता है इसलिए डिफरेंट है। शिप बोट एरोप्लेन याच, तो एरोप्लेन जो है हवाई जहाँ ऊपर उड़ता है आसमान में, इसलिए अलग है। Cloud star moon earth, earth जो है यह जो है एक, तो अर्थ जो है इसमें से डिफरेंट हो जाएगा। सी बस ट्रक और कार, सी मतलब होता है समुद्र, तो ये अलग हो जाएगा। Green orange yellow flower, flower यानी फूल, जो ये अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है use the following word appropriately in the sentence given below, मतलब यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं आपको, जैसे यहाँ पर उनके को आपको यहाँ भरना है। तो पहले है शिप ऑन सी, तो शिप सेल, तो सेल आ जाएगा पहले नंबर पे, ठीक है, जिसमें भरेंगे आप पहले में। दूसरा है I saw a in the sky yesterday, तो आई शो ए रेनबो, तो रेनबो आ जाएगा दूसरे नंबर पे, ठीक है। तीसरा है are often seen the sky in rainy season, तो इधर देखो आप इधर देख सकते हैं, दूसरे में भरेंगे अपन रेनबो, तीसरे में भरेंगे क्लाउड्स, ठीक है, तो क्लाउड यहाँ भरें आप। Namrata is a pretty girl, तो प्रेटी आप यहाँ भरें। और natural beauties always pleases me, ठीक है, तो प्लीजेज आप यहाँ भरें पांचवा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ग्रामर इन यूज, ग्रामर का उपयोग करना है। Make sentence using the adjective given below, कुछ एडजेक्टिव मतलब विशेषण आपको दिए गए, विशेषण की सहायता से आपको जो है क्या बनाना है, वाक्य बनाना है। ग्रेट का ग्रेटर, वाइज का वाइजर, ब्राइट का ब्राइटर, फ्रेश का फ्रेशर, हाई का हायर। देखो इसको कैसे बनाएंगे। Jawaharlal Nehru was great, Mahatma Gandhi was greater than him, ठीक है। तो यहाँ पर एक्चुअली में क्या है, यहाँ पर कंपेरेटिव डिग्री दी गई है, कंपेरेटिव डिग्री से सेंटेंस बनाना है। दूसरा है वाइज मतलब बुद्धिमान और वाइजर मतलब उससे भी बुद्धिमान। तो राम इज वाइज, राम बुद्धिमान है। His brother is wiser than him, मतलब उसका भाई उससे भी ज़्यादा है बुद्धिमान। ब्राइट का ब्राइटर, तो कैसे बनाएंगे, the lamp is bright, the lamp is brighter than this, ठीक है। The bread is fresh, the bread is fresher than This one, these mountains are high, Mount Everest is higher than these, ठीक है। नेक्स्ट लेट्स टॉक में क्या कहा गया है, ask the friends following question find in the in which is rainbow seen the, मतलब आप इन द क्वेश्चन आप अपने खोजिए। देखो जैसे पहला क्वेश्चन आपसे कहा गया है कि how many colours are in the rainbow, जैसे यहाँ पर है how many colours are in the rainbow, कितने कलर होते हैं रेनबो में, तो यहाँ पर हो जाएगा these are seven colours in the rainbow, तो सेवन कलर्स जो हैं यहाँ पर होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर सही जोड़ी दी गई है, तो आपको सही जोड़ी बता दूं कि पहली का आप बी से मिलाएंगे, दूसरे का आप सी से मिलाएंगे, तीसरे का आप ई से मिलाएंगे, चौथे का आप ए से मिलाएंगे और पांचवें का डी से मिलाएंगे। क्योंकि यहाँ पर सही जोड़ी जो है नहीं आई है, इसलिए मैं आपको असमर्थ हूँ बताने में। नेक्स्ट है write the paragraph on rainbow. Rainbow पे आपको एक पैराग्राफ लिखना है, तो यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया गया है, तो इस पैराग्राफ को आप लिख दें, ठीक है। यहाँ पर कहा गया है पैराग्राफ में rainbow is seen in the sky in rainy season. Rainy season में, बरसात के मौसम में रेनबो दिखाई देता है। Clouds that sail across the sky are pretty but rainbow is even prettier than this, ठीक है। It consist of seven beautiful colours like violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. अब चलते हैं लेट्स डू इट में। Draw a picture of a rainbow in colour, it also write a names of colours. मतलब एक पिक्चर बनानी है आपको रेनबो की और उसके आपको कलर्स के नाम लिखने हैं, तो कलर के नाम आपके यहाँ लिखे हुए हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यहाँ पर मीनिंग दी है तो मीनिंग को भी आप अपनी कॉपी में ज़रूर नोट करें। टेक केयर बच्चों।